Hi everyone, this is Anam. Welcome to PhD Jobs and Admission. So, आज के इस लेक्टर में हम research methodology से related कुछ important MCQs देखने जा रहे है for your upcoming Avadish Pratap Singh University for your PhD entrance examination. जैसे कि आपको पता है, इस university का जो PhD entrance examination है, यह आपका 22nd of July 2022 को कंड़क करवाया जा रहा है. तो 22nd July के दिन आपका exam कंड़क करवाया जाएगा, जिसमें आपको research methodology से exam में questions देखने मिलेंगे. So, आपको 100 questions total exam में पूछा जाता है, जिसमें आपको 50 questions जो है research methodology पर पूछा जाता है और 50 questions आपके subjects are related. तो इस तरीके से total आपका paper 100 marks का होता है, तो आपको examination को qualified करने के लिए minimum 50% mark score करना है, यानि minimum आपको 50 MC की इस exam में mark करना है, यानि आप सिफ research methodology की भी अच्छी तरीके से preparations कर लो यहाँ पर, तो आप easily इस university की PhD entrance examination को आप crack कर पाऊगे, जैसे कि मैंने आपको बताया है, हमारे lectures में हम आपको research methodology की, जो important questions है, जो important questions जो generally PhD entrance examination में पूछ रहते हैं, वो सारे questions हम आपको lecture series से solve कर बाने की कोशिश करते हैं, लेकिन हमारे content में आपको सारा detail में, सारा हम आपको guide करते हैं, instructions हम आपको देते हैं, आपको follow करने हैं, वो सारे instructions, आपको किस तरीके से हमारे content का use करना है, किस तरीके से आपको time utilize करना है, किस तरीके से हमारे content से आपको questions पूछी जाने के chances हैं, यह सारा हम आपको हमारे course के बताते हैं जिसे कि आप स्क्रीन पर देख रहे हो वीडियो लेक्टिर्स आपको देखने में लेंगे नोट्स मॉक्टेस और 1500 प्लस प्रैक्टिस एमसी किस पीडियेफ जो कि हमारा एक रिपीजन का काम करती है यह पीडियेफ तो हमारे इस कि अग्फ इसी कंटेंट से पूछे जाएंगे तो जिसे कि 100% guarantee के साथ हमारा यह content होता है 100% assurity के साथ हमारे content प्रवाइड करते हैं यह स्क्रीन पर जो दियेगे content है अगर आपको एकसेसक करना है तो एकसेस करना के लिए स्क्रीन पर यह निज़у निज़ दारह जिस को वाटसAC थूइं को आदो रखना है याद रखना है डि मिया सीnor फैस ओसी वा उटसाइप के तूइं हमें से जाधा टाइम वह तरह domains के तılar सांभा kilometers पेसल करते हैं और अभुआ केरे में और रहे हैं यह सारा अप लग एक ऊन्व पर एक ही जगा मिलेगा कई students क्या करते हैं internet से study material refer करते हैं internet पे जो language यूज़ करी जाती है बहुत difficult language यूज़ करी जाती है जिससे कि आपको समझ नहीं यादा है क्या लिखा हुआ है किस तरीके से यह जो contain है आपको किस तरीके से read करना है कितना contain आपको follow करना है क्योंकि हम हमारे course में आपको बताते हैं आपको कितना study material यूज़ करना है बहुत जादा भी ने आपको पढ़ना है बहुत कम भी ने आपको जितना sufficient है आपके study के लिए उतना आपको पढ़ना है हमारे course में आपको guide करते रहते कि इस तरीके से आपको किस topic पर ज्यादा focus लेना है कहां से जादा questions आपको पूछे जा सकते हैं यह सारी चीजे हमारे course में आपको बताते हैं हमारे जो course है आपको guarantee के साथ के ते हमारे इसी course आपको exam में 30 से 35 questions डेरिकली पूछे जाएंगे तो जल से जल आपको course को purchase करना है, purchase करने के लिए screen पर जो number नजल आ रहा है, इस पर WhatsApp के तुरू हमें contact करना है, याद रखेगा, normal calls number पर नहीं लगेगा, और आप हमारे इस app के तुरू भी study material को access कर सकते हैं, so app को access करने के link मैंने आपके साथ description box में provide कर रखी है, so that's it and let's begin with the MCQs First question, critical region is a region of, इस question अब हमें find out करने कि critical region कौन सा region होता है, अब critical region आपका hypothesis testing से related है, अब जब अपनी hypothesis को test करते हो research में, तो आप हमेंशन null hypothesis को test करते हो, या फिर आप null hypothesis को accept कर लेते हो, या फिर reject करते हो, so आप क्या करते हो, जब hypothesis test perform करते हो, जैसे z test, t test, और अवाट इस इस सारे test में मान लीजिए आपका curve है कुछ इस तरीके से given होता है, इस curve में अगर आपके जो values है, आपके जो errors है इस region में लाए करते है, तो आप क्या को yn को गई इस region को हम कहते है, rejection region, जिसमें आप को गई है. critical value आपके जो values है आपके जो errors है अगर इस region में लाए करते हैं उसे हम कहते हैं rejection region अगर आपके values इस region में लाए करते हैं rejection region में लाए करते हैं तो आप इस case में आपके null hypothesis को reject कर लेते हो और अगर आपके जो values है आपके जो errors है इस region में अगर लाए करें तो उस case में आपके अगर त कौन सा region होता है, ऐसा region जिसमें आपके जो values है, आपके जो error है, इस region में लाए करें, मतलब rejection region में लाए करें, जिस case में आप क्या करते हैं, आपके null hypothesis को reject कर लेते हो, तो critical region वो region होता है, जिसमें हम कहते है, rejection region, that's why आपर अपका correct option हो जाएगा, option A, rejection, next, what is the mean of the observations, 50, 60, 80, 135 and 15, इस question में हमें कुछ observations given है, कुछ data given है, और उस data का हमें mean find out करना है, तो mean जिसे हम average भी कहते हैं, आपको इस data के average value find out करनी है, अब mean का भी formula होता है, आपको mean का formula पता होना चाहिए कि mean का formula क्या होता है, तो mean का formula होता है, submission of xi upon n, submission का मतलब होता है, addition, कि आपके पर जितना भी data है, जितने भी numbers है, उन सब को आपको add करना होता है, जिसे हैं आपर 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 जो भी data है, आप उसको पहले add कर लेते हैं, 50 plus 60 plus 80 plus 100 plus 35 plus 50 divided by n, n का मतलब होता है, total numbers, total observations, आपर आपके बस कितने total numbers है, 1, 2, 3, 4, 5 and 6, so divided by आपका हो जाएगा 6, so इन सारे numbers को इन सारे terms को अगर आप add करते हो, आपका answer आजाएगा 340 divided by 6, so 340 divided by 6 का आपका answer आजाएगा 56.6, so इस case में आपका जो mean है, आपकी जो इस data के average value हो जाएगी, वो हो जाएगी 56.6, that's why आपक correct option हो जाएगा option A, next, dash are simply facts or recorded major of certain phenomena, इस question में एक definition given है, मैं find out करनी की definition किस option की definition होगी, अब इस definition में ये given है कि एक simply fact है, एक phenomena है, जिसके आप reading लेते हो, जिसको major करते हो, इसको record करते हो, so वो कौन सा option होगा मैं इस find out करना है, so वो option होगा आपका data, so इस question में आपको बस दो ही option म confusion होगी, intelligence होगा नहीं, क्योंकि ये human being के qualities से related है, so ये आपको option C, इन करेक्ट होगा, बस option E और B में थोड़ा confusion होगा, तो data, data क्या होता है आपका, किसी phenomena को आप, कोई phenomena है, उस phenomena के आप reading लेते हो, इसके reading लोगे, उसको major करोगे, and then, उसको record करेगे, okay, उस phenomena को, उस phenomena के reading लोग इसको record करोगे, तो उससे हम कहते है, data, और information किसे कहते है, information हम, process, processed, data को, हम information कहते है, अब process data क्या होता है, जिससे अपने, कई से information collect कर ली, sorry कह, अपने data collect कर लिए, जिससे अपने sample से data collect कर लिया, sample से data को collect करने के बाद उस data का process करोगे मतलब उस data में जो भी errors है जो भी wrong information है उसको आप delete कर दोगे उसको आप delete कर दोगे जो भी errors है जो भी आपको information नहीं चाहिए उसको आप delete कर दोगे और उस process data को हम कहते है information so information किसे कहते है process data process data data का process करते है उससे कुछ meaningful statement बनाते है meaningful कुछ things बनाते है उससे हम कहते है information but data क्या होता है data कैसा phenomena होता है जिसके आप reading लेते है उसको major करते है उसको record करते है so this question का correct option हो जाएगा option b data next what is the median for the observations 34, 25, 33, 45 and 62 this question में हमें कुछ observations given है कुछ data given है और इस data का हमें median value find out करना है अब median क्या होता है आपके जो observations आपके जो data होता है उसकी median value को हम कहते है median अब इस question में हमें median find out करना है given observations का so median को find out करने के लिए आपको कुछ steps याद रखना है अगर आप यह steps याद रखोगे तो आप कभी नहीं भूलोगो कि median को किस तरीके से find out करना होता है median को find out करने का step 1 होता है step 1 में आप आपका जो भी data होता है इसको आप arrange करोगे increasing order में increasing order में आपके data को arrange करना है जैसे यहाँ पर आपका सबसे smallest data number है 25 then 33 then 34 then 45 then 62 तो आपने यह increasing order में आपके data को arrange कर लिया then step 2 में आप यह देखोगे कि आपको जो numbers given आपको जो data given है वो odd है या फिर even है मतलब अब जैसे कि आपको यह data given है इसमें कितने numbers आपको count करना है 1,2,3,4,5 मतलब आपको जो data given है यह odd है अगर 6 odd number होता है 62 की बाद एक और होता तो 6 होता total तो उस case में आपको data होता है वो even होता बट हमें जो data given है इस case में यह odd है अगर आपका data odd है उस case में आपकी median की value अगर आपका data odd होता है तो उस case में आपकी median की value सिफ एक ही होती है अगर even होता है तो उस case में आपकी median की value 2 होती है अब यह data जिसे के odd है तो यहाँ पर एक ही आपकी median value होगी किसे हम left से जा रहे है first second third number पर 34 आ रहा है अगर हम right से भी जा रहे है first second और third number पर आपका 34 आ रहा है क्योंकि यह data odd है और odd data की median value सिर्फ middle value एक ही होती है और इस case में आपकी median value हो जाएगी 34 that's why आपर कोगा correct option हो जाएगा option B34 next question if mean and coefficient of variation of a set data is 10 and 5 respectively then standard deviation is इस question में हमें mean और coefficient of variance की value given है और हमें standard deviation की value find out करना है इस case में आपकी mean की जो value है वो है 10 and आपकी जो coefficient of variance की value जो समसी भी लिखते हैं उसकी value हो जाएगा आपकी 5 अब coefficient of variance का आपका formula होता है sigma upon mean mean को हम mu भी लिखते हैं यह पर हम mu लिखेंगे sigma होता है आपका standard deviation क्योंकि हमें standard deviation find out करना है इसलिए हम क्या करेंगे coefficient of variance का formula लिखेंगे coefficient of variance का formula होता है sigma upon mu sigma का मतलब होता है standard deviation and mu का मतलब होता है mean so sigma, sigma तो हमें find out करना है जो कि आपका standard deviation है mu, mu की value हमें given है 10 and coefficient of variance आपको given है 5 सो इस case में आपको cross multiply करना है सो sigma is equal to 10 into 5 तो 10 into 5 अगर आप करते हो कहां सर आ जाएगा आपका 50 सो standard deviation के आपकी value आ जाएगा इस case में 50 सो यह आपका option भी correct हो जाएगा next the test statistic to test for not normal population इस question में मैं find out करना है अगर आप statistical test perform कर रहे हो statistical test में कौन सा ऐसा test होता है जिसमें आप assume करते हो कि आपकी जो population है वो normal नहीं होगी तो आपको याद रखना है जिससे कि hypothesis में हम सिफो सिफ null hypothesis को test करते है या फिर आप null hypothesis को accept करते हो या reject कर लेते हो so null hypothesis को हम टेस्ट करते है so null hypothesis को test करने के लिए hypothesis testing का use करते हो, so hypothesis testing में भी आप statistical test perform करते हो, statistical test के two types होते हैं, आपका एक होता है parameter test दूसरा होता है non-parametric test, parametric test वो test होते हैं, जिसमें आप अजीम करते हो कि आपकी जो population है, आपके जो population का distribution है वो normal होगा आपकी population का distribution आप parametric test में अधिम करते हो कि normal होगा और non-parametric test में आप ऐसा खुल अधिम नहीं करते हो आपकी जो population है उसका distribution नार्मल होगा आप parametric test में आपके कौन-कौन से test आजाते है F test, आपको यहाँ पर देखना है F test, Anova test, T test और Z test भी आ जाता है लेकिन non-parametric test में आपका आता है K square test, U test and H test इस question में भी हमें यहीं पूछ रहा है ऐसा कौन सा statistical test है जिसमें आप कौन सा ऐसा test यूज करते हो जिसमें आप यह आजीम नहीं करते हो कि आपके population का distribution है वो normal नहीं होगा आप non-parametric test में यूज करते हो कि आपका population है, population का distribution normal नहीं होगा आपका आता है test Chi-square test So for this question, option D here is the right answer Chi-square test Chi-square test एक ऐसा statistical test है statistical test में non-parametric test में आपका Chi-square test आता है जिसमें आप assume करते हो कि आपकी population है population का distribution normal नहीं होता है So आपका option D correct हो जाएगा Next, which is the following as relative major of dispersion इस question में हमें पूछ रहा है कि ऐसा कौन सो option है जो relative major of dispersion है मतलब ऐसा कौन सो option हम पो ये बता रहा है कि आपका जो data है किस तरीके से dispersed है किस तरीके से spread out है अब one by one हम option सेखते है option A standard deviation जैसे कि हमें पता है standard deviation को हम sigma से denote करते है उसी तरीके से variance को भी हम square variance का formula होता है sigma square उसी तरीके से coefficient of variance का जैसा हमने अभी देखा formula sigma upon mu होता है यहापर sigma का मतलब होता है standard deviation and mu का मतलब होता है mean जैसे कि आप देख रहे हो standard deviation और variance यह दोनों की value absolute है absolute मतलब इसमें सिर्फ और सिर्फ sigma है यहाँ पर और कोई values नहीं है लेकिन coefficient of variance में आपका जो sigma है जो standard deviation है it is relative to mean यह आपका mean से relative है coefficient of variance आपका absolute नहीं होता है coefficient of variance आपका standard deviation से relative to mean mean से relative होता है इसी question में मैं पूच रहा है relative measure of dispersion relative measure of dispersion आपका हो जाएगा coefficient of variance यह सारे में आप मेज़र कर सकते हो dispersion को मेजर करने के लिए आप standard deviation variance, coefficient of variance variation ये तीन भी यूज़ करते हो बस इस question में पूच रहा है relative measure of this person relative measure of this person में आपको हो जाएगा correct option coefficient of variance because it is relative to mean so आपका option से correct हो गया next which of the following is the non-random method of selecting samples from a population इस question में पूच रहा है कि ऐसी कौन से sampling है ऐसी कौन से sampling technique है जिसमें आप population में से members को population में से samples को non-random method से non-random way से select करते हो non-random method मतलब क्या होता है जिसमें आप randomly population में से members को select नहीं करोगे बलके आपके convenience, purpose और judgment के basis पर से population में से samples को select कर लोगे तो याद रखेगा जिसे probability sampling, probability sampling में आप randomly population में से samples को select कर लेते हो तो यहाँ पर probability sampling के हमें कुछ types given है जिसे simple, random, stratified and cluster यह तीनों भी आपकी probability sampling के types होते हैं जिसमें आप population में से members को randomly select कर लेते हो तो यहाँ पर आपका option A, option B and option D, तीनों भी incorrect हो जाएगे वेराज यहाँ पर आपका correct option हो जाएगा option C, quota sampling quota sampling यह आपके non probability sampling का type होती है जिसमें आप आपके convenience, purpose, judgment और non random way से population में से samples को select कर लेते हो तो यहाँ पर आपका option C, correct हो जाएगा अब quota sampling में आप किस तरीके से population में से members को select करते हो आप हमें इस diagram के through देखते हैं यह आपके हो जाएगी population, quota sampling में आपके पास बहुत large amount में population होती है और आपका quota sampling में आप क्या करते हैं आपके purpose, आपके convenience की basis पर से population में से members को select करते हो और non random way से non random method यूज़ करकर आप population में से samples को select कर लेते हो जैसे इस population में men है, women है, तो सारे age group के लोग है अब मुझे यहाँ पर study करना है, मेरा purpose यह है कि मुझे ऐसे males पर study करना है जिनकी age above 40 है तो मैं इस population में से safe or safe, males को select करने वाली हूँ, यह तो confirm है और ऐसे males जिनकी age above 40 है अब इसी के साथ से मैं यह भी देखोंगी कि मुझे किस person से, किस male से मुझे information मिल सकती, मुझे data मिल सकता है तो मैं अपने purpose और अपने convenience के basis पर से, अपने judgment के basis पर से, इस members को select कर लोगी, इस member को select कर लोगी, इस member को select कर लोगी और इस members को select कर लोगी यह सारे मेरे samples बन जाएंगे और इस samples पर में अपनी study perform करोगी तो आपको यह आद रखना है ऐसा, ऐसी sampling method जिसमें आप non-random वे से population में से samples को select करते हो, वो होती है आपकी quota sampling, that's why आपका option सी correct हो जाएगा, next the standard deviation of a set of 50 observations is 8 if each observation is multiplied by 2, then the new value of standard deviation will be so हमें इस question में standard deviation की values find out करनी है so हमें एक old standard deviation की value और एक new standard deviation की value find out करनी है old की value हमें सारी given से और हमें new standard deviation की value find out करनी है so standard deviation जिसको हम sigma लिखते है, उसका formula होता है, the root of xi minus x bar the whole square divided by capital N, अब इस question में हमें बताया है कि standard deviation of a set 50 observations 50 observation मतलब यहाँ पर capital N का मतलब होता है total number of observation so total हमारे 50 observations है x i का मतलब होता है कितने observations है और x bar का मतलब होता है total average of observation और observations का mean okay, so इस case में हमें गिवन है कि standard deviation of a set of 50 observation, total 50 है और 8 क्या है 8 हमें old sigma 8 क्या है, observations हमें गिवन है तो यहाँ पर old sigma आपका जाएगा sigma old 8 okay, अब हमें यह दिया है second आपको बस यह अपने statement first statement हमने solve का लिया second statement आपको given है if each observation is multiplied by 2 सारे observations को हमने 2 से multiply किया then new value of standard deviation नई value क्या हो जाएंगे standard deviation के हमें यह find out करना है so old को हमें ध्यानी ने देना है बस हमें यह याद रखना है कि standard deviation हमें इतना standard deviation को formula यह हो गया अब new standard deviation आपका हो जाएगा under root of क्योंकि यहाँ पर हमें बताया है कि हर एक observation का में 2 से multiply करना है so यह हो जाएगा आपका 2xi minus 2x bar the whole square divided by capital N अब 2xi minus 2x bar square यहाँ पर हम 2 common ले सकते है so यहाँ पर आपको 2 common लेना है so 2 common लेने के लिए आपका हो जाएगा 2 square क्योंकि यह square में है पुरा इसलिए 2 square आपका common आजाएगा xi minus x bar the whole square divided by N अब 2 का square यहाँ पर square and square के answer हो जाता है इसलिए आपका 2 बाहर आजाएगा under root of आपका क्या बच गया xi minus x bar the whole square divided by N so यहाँ पर आपका हो जाएगा 2 यह आप देख रहे हो xi minus x square divided by N यह आपका sigma old था और sigma old हमें कितना given है 8 so 2 into 8 हो जाएगा आपका 16 so इस case में आपका क्या हो जाएगा new standard deviation new आपका sigma new हो जाएगा उसकी value आजाएगा आपकी 16 that's why आपका option सी correct हो जाएगा next if the first and third quartiles are 22.16 and 56.36 respectively then quartile deviation is इस question में में first and third quartiles की values given है first quartile की value है 22.16 and third quotile की value है 56.36 and हमें quotile deviation की value find out करनी है अब quotile deviation क्या होता है पहले आपको यह पता होना चाहिए quotile deviation आपको again quotile deviation यह बताते है आपका जो data है data किस तरीके से spread है किस तरीके से distribute है quotile deviation भी आपको यह बताते है आपका data किस तरीके से spread out है अब हमें इस question में quotile deviation की value find out करनी है so quotile deviation quotile आपको name से meaning पता होना चाहिए quotile मतलब 4 मतलब आपका quotile deviation होता है उसमें जो आपका data होता है कुछ 4 parts में divided होता है आपका जो data होता है 4 parts में divided होगा Q1, Q3 and Q4 इस तरीके से sorry Q1, Q2 and Q3 अब आप जब भी quotile deviation calculate करते हो quotile deviation जिसे हम लिखते है QD उसका formula होता है Q3 minus Q1 divided by 2 जैसे कि आप देख रहे हों यहापर आपको first quotile first quotile मतलब Q1 की value आपको given है 22.16 and third quotile आपको third quotile की value given है 56.36 so हम इस formula में इस formula में हम value substitute करेंगे Q3 की value आपकी है 56.36 minus Q1 की आपकी value है 22.16 divided by 2 जैसे हैं आपको इसको substitute करना है substitute करने के बाद आपकी value आजाएगी 34.2 divided by 2 34.2 divided by 2 आपका हो जाएगा 17.1 जैसे हैं आपकी जो quotile deviation है quotile deviation यह बताता है आपका जो data है कितना spread out है जो इस case में आपका जो data है वो 17.1% spread है जैसे है आपका correct option हो जाएगा option A 17.1 and thank you for watching this video good luck with your preparation and see you tomorrow with another video do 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 k